एवरीवन, तो लास्ट वीडियो में हमने देखा था कैसे हम ट्राई और कैच ब्लॉक का यूज़ करके एक्सेप्शन हैंडलिंग परफॉर्म कर सकते हैं। <clears throat> कुछ पॉइंट्स भी हमने देखे थे स्लाइड में, तो उन सारे पॉइंट्स को मैं अभी यहाँ पर प्रैक्टिकली डिस्कस करने वाला हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसा कि मैंने लास्ट वीडियो में आप लोगों को बताया था कि वो कोड जिसमें एक्सेप्शन रेज होने की प्रोबेबिलिटी है उसे हम कहाँ पर रखते हैं, ट्राई ब्लॉक के अंदर। और ट्राई ब्लॉक के जस्ट बाद हमारा क्या आता है, कैच ब्लॉक आता है। ओके, तो अभी हम इसमें कुछ कॉम्बिनेशंस और कुछ इफ एंड बट हैं उनकी बात करने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं। देखिए, अगर आप ट्राई और कैच के बीच में जो बिगिनर्स हैं ऐसा कर देते हैं, ट्राई और कैच के block, try and catch block के बीच में अगर आप कोई भी स्टेटमेंट डालते हैं तो इस केस में क्या होगा, आपको अपने प्रोग्राम में एरर मिल जाएगा। देखिए, अगर मैं इस प्रोग्राम का भी रन करता हूँ, open containing folder and C M D java c demo try catch dot java. Okay, so देखिए एरर आ गया है। क्या आ गया है, ट्राई विदाउट कैच फाइनली। यानी कि क्या हुआ कि यहाँ पर एरर रेज हो गया। क्या एरर आ गया, कंपाइलर ने एरर डिटेक्ट कर लिया कि आपका वो क्या कह रहा है कंपाइलर कि आपका जो ट्राई विदाउट कैच, यानी कि कंपाइलर कह रहा है आपका जो ट्राई ब्लॉक है वो क्या है, विदाउट कैच और फाइनली ब्लॉक है। तो आप इस चीज़ का ध्यान रखेंगे कि आप कभी भी ट्राई और कैच के बीच में कोई भी स्टेटमेंट नहीं डालेंगे। ओके, ये मेनली बिगिनर्स के लिए, जो एब्सोल्यूट बिगिनर्स हैं वो इस, इस टाइप की मिस्टेक्स करते हैं। मैंने अपने ट्रेनिंग्स के टाइम पर देखा है, जब भी मैं स्टूडेंट्स को ट्रेन कर रहा होता हूँ या फिर आ, सिखा रहा होता हूँ जावा, तो मैंने देखा वो ऐसी मिस्टेक्स कर देते हैं। तो आई थॉट कि यहाँ पर उस चीज़ को डिस्कस करना चाहिए। सो, यहाँ पर आप कभी भी ट्राई और कैच के बीच में कुछ भी नहीं डालेंगे। और देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है, एक एक्सेप्शन रेज हो रहा है। क्या हो रहा है, एक एक्सेप्शन रेज हो रहा है, दैट इज अरिथमेटिक एक्सेप्शन। तो मैंने यहाँ पर क्या लिख दिया है, डायरेक्टली एक्सेप्शन लिख दिया, यानी कि एक्सेप्शन क्या है, आपकी अरिथमेटिक एक्सेप्शन की पेरेंट क्लास है। तो डायरेक्टली इस टाइप से पेरेंट क्लास को मेंशन करना ये गुड प्रैक्टिस नहीं है। तो आप क्या करेंगे, उसी एक्सेप्शन को मेंशन करें जो कि आ रहा है। ठीक है, ये आपको कैसे पता चलेगा, ये आपको प्रैक्टिस के साथ पता चल जाएगा कि किस सिनेरियो में कौन सा एक्सेप्शन रेज हो सकता है। ये डेवलपर और प्रोग्रामर की ही रिस्पॉन्सिबिलिटी है, उस चीज़ को ध्यान में रखें। तो देखिए यहाँ पर कौन सा एक्सेप्शन रेज हो रहा था, अरिथमेटिक एक्सेप्शन। तो मैंने यहाँ पर अरिथमेटिक एक्सेप्शन क्लास का एक रेफरेंस वेरिएबल ले लिया है ई। तो यहाँ से जो एक्सेप्शन रेज होगा उसकी जो भी, हाँ, उसका जो भी आ, वो कहाँ पर आके स्टोर हो जाएगा, इस ई रेफरेंस वेरिएबल में। अभी आप इसे इस तरीके से मान के चलें। ठीक है, सो अगर अभी मैं इस प्रोग्राम को कंपाइल करूँगा तो कोई भी एरर नहीं मिलेगा आप लोगों को। ठीक है, एंड ओके, सो अभी रन करते हैं इसको।
ठीक है, सो हमारा प्रोग्राम प्रॉपरली रन हो गया है। ठीक है, तो आप याद रखेंगे ट्राई और कैच के बीच में कुछ भी नहीं लगाएंगे, और यहाँ पर या तो आप डायरेक्टली एक्सेप्शन मेंशन कर दें, जो कि गुड प्रैक्टिस नहीं है। ठीक है, गुड प्रैक्टिस क्या है, जो एक्सेप्शन आ रहा है आप उसी को यहाँ पर मेंशन करके चलें। ठीक है, नेक्स्ट क्या था, हम ट्राई और कैच, ठीक है, एंड finally. तो अभी मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, मल्टीपल कैच ब्लॉक्स भी लगा सकते हैं। यहाँ पर क्या करते हैं, मल्टीपल कैच ब्लॉक्स भी लगा सकते हैं। तो पहले मैं मल्टीपल कैच ब्लॉक्स की बात करता हूँ। तो एक्सेप्शन ई, ओके, सो यहाँ पर क्या लिख देता हूँ मैं, इसी लाइन को मैं यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ। ओके, सो एक्सेप्शन क्या हो गया हमारा, प्रिंट हो जाएगा। तो इस प्रोग्राम को क्या करते हैं, कंपाइल करते हैं, देखते हैं प्रोग्राम चलेगा नहीं चलेगा, क्या नहीं हमारे एक ट्राई के साथ मल्टीपल कैच ब्लॉक्स हो सकते हैं या नहीं हो सकते, हो सकते हैं। ठीक है, इसीलिए मैं कर रहा हूँ। तो हमारे एक ट्राई के साथ मल्टीपल कैच ब्लॉक्स हो सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, इसमें कुछ भी नया नहीं था। बट अगर मैं यहाँ पर क्या करूँ, इसका सीक्वेंस चेंज कर दूँ, ठीक है, इसका क्या करूँ, सीक्वेंस चेंज कर दूँ मैं यहाँ पर, यानी कि एक्सेप्शन क्या है, सारे एक्सेप्शंस की पेरेंट क्लास है। ठीक है, क्या है, पेरेंट क्लास है। ओके, एक्सेप्शन की भी पेरेंट क्लास क्या है आपकी, थ्रोएबल क्लास है। ओके, तो बट जो एक्सेप्शन है वो क्या आपकी पेरेंट क्लास है सारे एक्सेप्शंस की। ठीक है, तो अगर मैं इस टाइप से यहाँ पर लिख देता हूँ, यानी कि यहाँ पर मैंने क्या लिखा है, पेरेंट एक्सेप्शन, देन यहाँ पर चाइल्ड एक्सेप्शन, जो अरिथमेटिक एक्सेप्शन ये भी क्या है, चाइल्ड है किसका, एक्सेप्शन क्लास का। अगर मैं ऐसा करता हूँ तो हमारे प्रोग्राम में क्या होगा वो देखते हैं। ओके, क्या होगा, एक एरर मिलेगा। क्या एरर मिलेगा, exception arithmetic exception has already been caught. यानी कि क्या हुआ, जो एक्सेप्शन यहाँ से रेज हो रहा था, कौन सा एक्सेप्शन रेज हो रहा था, अरिथमेटिक एक्सेप्शन। ठीक है, तो अरिथमेटिक एक्सेप्शन क्लास का ऑब्जेक्ट रेज हो रहा है, वो यहाँ पर कैच हो जा रहा है। कहाँ पर, इस वाले कैच ब्लॉक में, एक्सेप्शन ई में कैच हो जा रहा है, क्योंकि हमें पता है चाइल्ड क्लास के ऑब्जेक्ट को पेरेंट क्लास का रेफरेंस वेरिएबल क्या कर सकता है, होल्ड कर सकता है। ओके, यानी कि जो अरिथमेटिक एक्सेप्शन है वो क्या है, चाइल्ड क्लास है किसके, एक्सेप्शन की। तो ऑब्जेक्ट भी यहाँ से ट्राई ब्लॉक से किसका थ्रो हुआ, अरिथमेटिक एक्सेप्शन का। तो यहाँ पर वो क्या हो गया, कैच हो गया। जब वो यहाँ पर कैच हो गया तो ये वाला जो कैच ब्लॉक है ये तो किसी काम का रहा ही नहीं। ठीक है, तो इसीलिए एक्सेप्शन रेज हो गया। कौन सा एक्सेप्शन रेज हो गया, exception arithmetic exception has already been caught, यानी कि जो आपका अरिथमेटिक एक्सेप्शन है वो क्या हो गया, ऑलरेडी कैच हो चुका है। ठीक है, इसलिए यहाँ पर ये एरर है। तो आप जब भी इस टाइप से मल्टीपल कैच ब्लॉक्स यूज करेंगे तो आपको ध्यान में रखना है कि सबसे पहले आपको ऊपर, ठीक है, सबसे पहले आपको चाइल्ड क्लास लिखनी है, देन पेरेंट क्लास। आपको पेरेंट क्लास ऊपर नहीं लिखना है। अगर आप पेरेंट क्लास ऊपर मेंशन करेंगे तो एक्सेप्शन क्या होगा, ऑलरेडी कैच हो जाएगा। तो आपके जो चाइल्ड क्लास के लिए आपने जो कैच ब्लॉक्स बनाए हैं वो यूज, यू, वो यूजलेस है। ठीक है, तो आप इस टाइप से अगर लिखते हैं तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। देखिए अभी प्रोग्राम हैप्पीली रन हो रहा है, कोई भी इशू नहीं है, ठीक है। तो आप याद करके चलेंगे, इसको माइंड में सेट कर लें कि आप सबसे पहले चाइल्ड क्लास के लिए कैच ब्लॉक्स डिफाइन करेंगे, यानी कि चाइल्ड क्लास सबसे ऊपर, देन फिर नीचे पेरेंट क्लास। आप ऊपर ही पेरेंट क्लास का एक्सेप्शन, पेरेंट क्लास के लिए कैच ब्लॉक नहीं बनाएंगे, ओके फाइन। एक और चीज़ थी, आ, मैं इसको यानी इस वाले कैच ब्लॉक को मैं क्या कर देता हूँ, कमेंट कर देता हूँ, ओके। अभी मैं इसको फ़िलहाल के लिए मैं क्या कर दे रहा हूँ, कमेंट कर, कर देता हूँ, क्योंकि मैं इसको बता चुका हूँ आप लोगों को, अभी इसकी ज़रूरत नहीं है। देखिए try catch and finally, ठीक है, फाइनली के बारे में अभी मैंने आपको बताया नहीं है, तो उस पर हम बाद में बात करेंगे। जस्ट मैं आपको अभी try catch के साथ बता देता हूँ, ठीक है। finally ब्लॉक, ओके। सो यहाँ पर क्या किया मैंने, try catch then finally. तो मैंने ट्राई के बाद क्या किया है, कैच है देन फाइनली है, okay. So program happily run करेगा, कोई भी इशू नहीं आएगा, ठीक है। प्रोग्राम रन कर रहा है फाइनली ब्लॉक, ठीक है। अगर मैं क्या करता हूँ, try and catch के बीच में, try and catch के बीच में अगर फाइनली डाल देता हूँ तो क्या होगा, देख लीजिए क्या होगा, एरर मिलेगा। क्या कह रहा है, कैच विदाउट ट्राई, यानी कि वो क्या कह रहा है, ये जो कैच ब्लॉक है ये ट्राई के विदाउट है, ठीक है। तो आप ट्राई और कैच के बीच में फाइनली ब्लॉक नहीं लगा सकते। आप, आपको इस बात को ध्यान में रख लेना है और माइंड में एकदम सेट कर लेना है कि आप ट्राई और कैच के बीच में फाइनली को नहीं लगा सकते। जो फाइनली है वो किसके बाद आएगा, कैच के बाद आएगा। अगर मैं कैच के बाद लगाता हूँ तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो आई होप क्लियर हुआ होगा ये पॉइंट आपका, ठीक है। तो फाइनली नेक्स्ट वीडियो हम देखने वाले हैं बेसिकली कि फाइनली ब्लॉक क्या होता है, कैसे एग्जीक्यूट होता है, क्या इसका यूज़ होता है। तो अभी के लिए यही था कि आपका जो ट्राई है और कैच है इसके बीच में फाइनली नहीं आएगा। जब भी आप मल्टीपल कैच लगाएंगे तो सबसे पहले चाइल्ड क्लास देन फिर पेरेंट क्लास, इस ऑर्डर में लगाएंगे। बाकी आप ट्राई, अगर मैं इसको कमेंट कर दूं, ठीक है, मैं इसको क्या कर देता हूँ, कमेंट कर देता हूँ, ठीक है, तो इस केस में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, ट्राई के साथ फाइनली चलेगा, ट्राई एंड फाइनली का कॉम्बिनेशन चलेगा, ठीक है। अब ये इस पर अभी हम बाद में बात करेंगे कि यहाँ पर एक्सेप्शन हैंडल क्यों नहीं हुआ, ठीक है, इस पर बात हम बाद में करेंगे। यानी कि बट ट्राई के साथ वो फाइनली आपका चल गया, आप देख सकते हैं प्रोग्राम कंपाइल हुआ था, कोई भी एरर नहीं आया था, बट प्रोग्राम जब रन हुआ तो हमारे प्रोग्राम में क्या हो गया, एक्सेप्शन रेज हो गया। क्या हो गया, एक्सेप्शन रेज हो गया और एक्सेप्शन हैंडल नहीं हुआ। अगर एक्सेप्शन हैंडल होता तो लाइन थ्री एग्जीक्यूट हो जाती, यानी ये वाली स्टेटमेंट है वो एग्जीक्यूट हो जाती, बट ऐसा नहीं हुआ। सो, मेरा कहने का मतलब ये था ट्राई के साथ फाइनली ब्लॉक चल सकता है, कोई भी प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। तो ये था हमारा वीडियो जिसमें कि हमने try catch and finally के कुछ कॉम्बिनेशंस देखे एंड कुछ पॉइंट्स को नोट डाउन करा। आई होप आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा।
अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए, दूसरों के साथ शेयर भी कीजिए, और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए सो दैट कि आपको न्यू वीडियोज़ की अपडेट्स मिलते रहें। इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय।